तो दोस्तों, जो बड़ी खबर हमें डीमर्जर के रिगार्डिंग देखने को मिल रही है, रिलायंस ने जो ओ टू सी बिजनेस को अलग करने की योजना थी उसको वापस लेने के लिए एनसीएलटी की यहाँ पे मंजूरी मिलती हुई नजर आ रही है। तो पहले प्लान बनाया था रिलायंस ने कि ओ टू सी बिजनेस को अलग करेगी, लेकिन बाद में वो प्लान चेंज कर दिया गया और उसके रिगार्डिंग भी यहाँ पे एक योजना यानी कि एक याचिका डाली गई थी एनसीएलटी के अंदर, तो एनसीएलटी से उस चीज़ को मंजूरी मिलती हुई नजर आ रही है। तो अब रिलायंस इंडस्ट्री अपने जो ओ टू सी बिजनेस है इसको फ़िलहाल के डेट में अलग नहीं करने वाला है। तो ये जो प्लान बनाया गया था इसको टालते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कहना चाहूँगा कि इसी तरीके के नॉलेजेबल कंटेंट लगातार इस चैनल पर पब्लिश होते रहते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके भी रख सकते हैं, साथ ही बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। अब देखिए, एक आदेश था एनसीएलटी की तरफ से, जो सारी चीज़ें ये प्रक्रिया हमें देखने को मिल रही है। तो 3 दिसंबर 2021 का एक ऑर्डर था और उसको अप्रूवल मिलता हुआ नजर आ रहा है, जहां पे याचिका डाली गई थी कि ओ टू सी बिजनेस की ये जो योजना है इसको अब हम वापस लेना चाहते हैं। तो एनसीएलटी की तरफ से जो बड़ा स्टेटमेंट यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है वो ये है कि एनसीएलटी ने ये जो सारी प्रक्रिया है वापस लेने की, तो यहाँ पे इसे अपनी साइट पर अपलोड भी कर दिया है। काफ़ी सारे रिटेल निवेशक उम्मीद लगाकर बैठे होंगे कि रिलायंस का डीमर्जर होता हुआ नजर आएगा, लेकिन रिलायंस ने 19 नवंबर 2021 को ओ टू सी योजना को वापस लेने के लिए एनसीएलटी के अंदर एक आवेदन प्रस्तुत किया था। तो ये सारी प्रक्रियाएं चल रही हैं 19 नवंबर 2021 से ये सारी एक्टिविटी। अब देखिए, एनसीएलटी की तरफ से हम लोग को यहाँ पे फाइनलाइजेशन भी देखने को मिल रहा है और फिलहाल के डेट में ये जो योजना है वो टालते हुए नजर आ रहे हैं। अब ये अप्रूवल जो है पूरा तरीके से खारिज हो चुका है, तो अब कोई प्लान नहीं देखने को मिलेगा अभी आगे आने वाले दिनों के अंदर। हो सकता है कि बाद में ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिले, लेकिन अभी हाल फिलहाल के लिए ओ टू सी बिजनेस अलग नहीं किया जाएगा। दोस्तों, क्या शेयर के अंदर गिरावट देखने को मिल सकती है या फिर और भी ऊपर के लेवल बनते हुए नजर आएंगे? सबसे पहले तो आप ये चीज़ जान लीजिएगा कि कोई भी कंपनी अगर डीमर्जर करती हुई नजर आती है उससे ओवरऑल कहीं ना कहीं पॉजिटिव इंपैक्ट हमें कंपनी के शेयर के अंदर देखने को मिलता है। लेकिन अब डीमर्जर की जो खबरें हैं पूरी तरीके से खारिज होती हुई नजर आई, तो देखिए उठापटक तो आपको जरूर देखने को मिल सकती है शेयर के अंदर, लेकिन फिलहाल के डेट में पैनिक लेने वाली कोई ऐसी बात नहीं है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखा जाए तो बेहतरीन चार्ट पैटर्न आपको रिलायंस इंडस्ट्री का देखने को मिल रहा है। अच्छा खासा बिजनेस चल रहा है। पिछले पाँच साल की बात करते हैं तो लगभग 341% से ज़्यादा का मूवमेंट देखने को मिला और ओवरऑल भी ये स्टॉक लगातार ऊपर की तरफ ही दौड़ता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन अगर बात करते हैं दिग्गजों की, तो दिग्गज लगातार इस कंपनी के अंदर खरीदारी करते हुए नजर आए हैं। आपको बताना चाहूँ कि बाजार के ज़्यादातर एनालिस्ट इस कंपनी के अंदर खरीदारी की राय देते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको बताना चाहूँ कि आउटलुक किस तरीके से देखने को मिल सकता है 2022 का। तो अभी यहाँ पे देखिए तीन रेंज देखने को मिल रही है, हाई रेंज, मीडियम रेंज और लो रेंज। करंट प्राइस है लगभग तेईस सौ बहत्तर रुपये का। हाई रेंज की बात करते हैं तो लगभग तीन हज़ार एक सौ बयालीस रुपये तक के लेवल आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं, यानी कि करंट प्राइस से लगभग बत्तीस परसेंट का अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है।
इसी तरीके से अगर मीडियम रेंज की बात करते हैं तो सत्ताईस सौ बहत्तर रुपये तक ये स्टॉक जाता हुआ दिखाई दे सकता है, सोलह परसेंट का अपसाइड मूवमेंट। इसी तरीके से अगर किसी कारण से स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिलती है तो आपको प्रिपेयर होकर चलना चाहिए सत्रह सौ पचहत्तर रुपये तक के लेवल के लिए भी। तो फिलहाल के रेट में तीन रेंज यहाँ पे दिखाई दे रही हैं और तीन प्राइस हैं। आप अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं कि स्टॉक के अंदर कितना मूवमेंट 2022 के अंदर हम लोग को देखने को मिल सकता है। और रही बात बिजनेस की, अगर मोमेंटम देखें तो ओवरऑल जो है रेवेन्यू कंपनी का बढ़ता हुआ नजर आया था, लेकिन 2021 के अंदर कुछ झटका लगता हुआ नजर आया। लेकिन अगर प्रॉफिट की माने तो प्रॉफिट लगातार बढ़ रहा है। कंपनी के अंदर प्रॉफिट में हम लोग को लगातार तेजी देखने को मिल रही है। 2019 के मुकाबले 2020 में जरूर गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन 2021 के अंदर वापस से तेजी प्रॉफिट के अंदर देखने को मिल रही है। अब देखिए, जो सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होता है किसी भी कंपनी के अंदर वो होता है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स। तो यहाँ पे प्रमोटर्स के हिस्सेदारी की बात करते हैं तो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। 50.62% के आसपास होल्डिंग आपको देखने को मिल रही है प्रेजेंट क्वार्टर में, और अगर पिछले वाला क्वार्टर देखें तो लगभग 50.61% के आसपास दिखाई दे रही है। देखिए यहाँ पे जो लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न्स है दिसंबर 2021 का वो अपडेट हो चुका है। इससे पहले 50.61% के आसपास थी, इससे पहले 50.59% के आसपास आपको होल्डिंग इनकी दिखाई दे रही थी। अब अगर बात की जाए म्यूचुअल फंड्स की तो mutual funds quarter quarter basis पे बिकवाली करते हुए नजर आए हैं। तो अप एंड डाउन का सिलसिला आपको म्यूचुअल फंड्स की तरफ से देखने को मिल रहा है। इसी तरीके से अगर डीएस की बात करते हैं तो लगातार खरीदारी के मूड में दिखाई दे रहे हैं और अभी अगर देखें तो आठ दशमलव सात तीन परसेंट के आसपास आपको होल्डिंग देखने को मिल रही है। इससे पहले आठ दशमलव छः जीरो परसेंट के आसपास आपको होल्डिंग दिखाई दे रही थी। एफ I S की बात करते हैं तो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे बिकवाली के मूड में दिखाई दे रहे हैं। और अगर बात करते हैं रिटेल निवेशकों की तो रिटेल निवेशक की क्या स्थिति दिखाई दे रही, क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे खरीदारी यहाँ पे करते हुए नजर आ रहे हैं। ग्यारह दशमलव तीन जीरो परसेंट के आसपास होल्डिंग देखने को मिल रही है और पिछले वाले क्वार्टर में लगभग दस दशमलव सात आठ परसेंट के आसपास ये होल्डिंग आपको दिखाई दे रही है। दोस्तों कंपनी की वास्तविक स्थिति और साथ ही में जो लेटेस्ट खबर हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिली वो मैंने आपके सामने प्रेजेंट की। दोस्तों अगर आप नए हैं, डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.